अब देखते हैं user defined function. इसमें तीन पार्ट हैं, function declaration, function definition and function call. यहाँ पे अभी क्या है कि एक फंक्शन डेफिनेशन है, इसको हम देखते हैं। तो यहाँ पे क्या है, return type, function name, arguments, यहाँ पे स्टेटमेंट्स, यहाँ पे फंक्शन नेम। अब यहाँ पे क्या है कि रिटर्न टाइप, रिटर्न टाइप कोई भी वैलिड डेटा टाइप्स हो सकता है, जैसे इंटीजर हो गया, फ्लोट हो गया, डबल हो गया, कैरेक्टर हो गया, कुछ भी हो सकता है, ऑप्शनल है। आप दे भी सकते हो, नहीं भी दे सकते हो। और अगर कुछ भी डेटा टाइप रिटर्न नहीं हो रहा है, कुछ भी वैल्यू रिटर्न नहीं हो रहा है, तो आप यहाँ पे वॉइड लिख सकते हो और इसको ओमिट भी कर सकते हो। लेकिन ध्यान रहे कि अगर यहाँ पे आप कुछ भी नहीं लिखते हो, अगर छोड़ देते हो तो बाय डिफ़ॉल्ट इंटीजर होता है। यहाँ पे एक फंक्शन नेम, फंक्शन नेम आप कुछ भी दे सकते हैं जो कि एक वैलिड आइडेंटिफायर है, बस शर्ते मतलब बस यही कंडीशन है। यहाँ पे क्या है कि आर्ग्यूमेंट्स, आर्ग्यूमेंट भी हमारा ऑप्शनल है, इसको हम दे भी सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं, हमारे रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग है इसको। उसके बाद हमारा इसके फंक्शन के अंदर हमारा जो भी वर्क करना है, कराना है फंक्शन से, वो इसके अंदर स्टेटमेंट हो सकता है। यहाँ पे यहाँ पे ब्रेसेस बंद हो गया, यहाँ पे फंक्शन नेम हो गया। ये फंक्शन नेम ये कॉलिंग फंक्शन बोल सकते हैं, और ये जनरली जो है, जनरली क्या है, मेन फंक्शन के अंदर ही होता है, मेन फंक्शन के अंदर ही होता है। और किसी फंक्शन, किसी अदर फंक्शन में भी हो सकता है। जब हम एक दूसरे फंक्शन से दूसरे फंक्शन को कॉल करना होगा तो उस बॉडी में भी हम लिख सकते हैं। हाँ, अब ये जो हो गया हमने यहाँ पे देख लिया, फंक्शन हेडर भी कई जगह आपको देखने को मिल जाएगा इसका। ये जो हो गया इसका फंक्शन डेफिनेशन हो गया, और ये जो है इसका फंक्शन कॉल हो गया। जो फंक्शन, जो फंक्शन यहाँ पे मेन फंक्शन है किसी दूसरे फंक्शन को कॉल करता है, तो जो कॉल करता है ये कहलाता है कॉलिंग फंक्शन, और जिस फंक्शन को कॉल किया वो कहलाता है कॉल्ड फंक्शन। क्लियर? अब इसके लिए इसके ऊपर हम एक एग्जांपल देखते हैं जिससे कि हमारा ये जितने सारे टर्म्स हैं वो क्लियर हो जाएं। तो यहाँ पे क्या है कि मैंने एक प्रोग्राम बनाया जो कि क्या करेगा, दो नंबर को ऐड करेगा सिंपली। तो अब क्या है कि अगर सपोज़ कि प्रोग्राम को हमें तीन बार रन करना हो, जैसे दो दो नंबर को एग्जीक्यूट करना, तो क्या कर सकते हैं, या तो हम फॉर लूप के अंदर लिख सकते हैं। तो आप तो यही बोलोगे कि फॉर लूप के अंदर कर सकते हैं तो फंक्शन की क्या ज़रूरत है। अगेन मैं बोलूँगा कि ये जो प्रोग्राम हम बस डेफिनेशन उसका syntax जानने के लिए कर रहे हैं, क्योंकि हम जब मॉड्यूल हमारा जो फंक्शन है काफ़ी बड़ा हो जाएगा तो उस केस में हमें फंक्शन काफ़ी कन्वीनियंट लगेगा। तो अब यहाँ पे क्या है कि ऐड, जैसे एक ध्यान रहे यहाँ पे वॉइड ऐड लिखा मैंने, तो ये जो है इसको हम बोलते हैं function डिक्लेरेशन, ये हमारा फंक्शन डिक्लेरेशन है। ये अगर नहीं देते हो आप प्रोग्राम में तो आपका प्रोटोटाइप एरर आता है, और अगर कभी भी प्रोटोटाइप एरर आया तो समझ जाओ आपने कि फंक्शन डिक्लेयर नहीं किया, तो आपने भूल गया, तो इसलिए ऐसा एरर आ रहा है। तो आप एक बार चेक करोगे हो जाएगा। तो ये हमारा फंक्शन डिक्लेरेशन हो गया। यहाँ पे क्या है, मैंने यहाँ पे लिखा वॉइड ऐड, यहाँ पे ये रिटर्न टाइप है, यानी कि कुछ भी रिटर्न नहीं कर रहा इसलिए मैंने वॉइड लिख दिया। यहाँ पे क्या है कि ऐड, ये फंक्शन का नेम हो गया। उसके बाद जैसे कंट्रोल यहाँ पे आएगा, यहाँ पे आएगा तो ये फंक्शन कॉल होगा। यहाँ पे आने के बाद फंक्शन ये कॉल हुआ, यानी कि अब यहाँ पे आने के बाद इंटीजर ए बी, ये ए बी यहाँ पे डिफाइन है इस फंक्शन, ये लोकल वेरिएबल है, आगे देखेंगे इसको डिटेल में कि लोकल वेरिएबल क्या होता है। फिलहाल के लिए समझ जाओ आप कि ए बी जो है बस इसी फंक्शन के लिए वेरिएबल क्या बोल सकते हैं, अवेलेबल है। यहाँ पे print f enter two number scan f plus A B और प्रिंट एफ सम इज, यानी कि दो नंबर लिया ऐड किया और यहाँ पे प्रोग्राम, जैसे ये प्रोग्राम ख़त्म हो जाएगा ना, कंट्रोल यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे आया तो फिर दोबारा से कॉल किया। और हाँ एक और बात, यहाँ पे जो मेन फंक्शन है ये कॉलिंग फंक्शन है, किसको कॉल कर रहा है, ऐड को, और ऐड फंक्शन क्या है, ये कॉल्ड फंक्शन है। यहाँ पे कॉल कर रहा है, फिर यहाँ पे आएगा, फिर इसी तरीके से चलेगा, फिर प्रोग्राम चलेगा, फिर कंट्रोल आया यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे आने के बाद और फिर प्रोग्राम हमारा क्लोज हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने क्या देखा कि ये अगर सेम काम हमें करना, करना होता तो ए बी के अलावा हमें ये तीन दो एक तीन यानी कि three into three nine times हमें लिखना पड़ता और ये हम तीन दो पाँच मतलब लाइन में ही हमारा निपट गया। अभी तो लग रहा है कि वो हाफ के आसपास है, लेकिन जब लार्ज प्रोग्राम होगा तो बहुत बेनिफिशियल होगा। तो इस तर हाँ इस तरीके से हम फंक्शन को कॉल करते हैं। दूसरी बात, एक और ध्यान देने वाली बात यह है कि आखिर क्यों ज़रूरत पड़ती है इसको हमें डिक्लेयर करने की। तो डिक्लेयर करने की ज़रूरत इसलिए पड़ती है कि जनरली हमारी ये हैबिट होती है कि जब भी हम प्रोग्राम लिखते हैं तो सबसे पहले हम हेडर फाइल इंक्लूड करते हैं, उसके बाद जो डेफिनेशन सेक्शन है वो लिखते हैं, उसके बाद हम मेन फंक्शन लिखते हैं और उसके बाद हम डिफाइन करते हैं फंक्शन को। जैसे कि ये जो है फंक्शन आप साइड में नहीं, आप नीचे लिख सकते हो मेन के बाद, ये मैंने स्पेस थोड़ा था इसलिए यहाँ पे लिख दिया। तो उस केस में क्या होता है कि ये जो फंक्शन है मेन, ये क्या हो रहा है, कॉलिंग फंक्शन है, कॉल कर रहा है ऐड को। अब सपोज कर लो कि ये जो है, ये जो हमारा फंक्शन है ये बाद में लिखा गया है, इसके बाद में, इसके नीचे है, और इसको ऐड कॉल कर दिया। अब इसको पता ही नहीं है, क्यों? क्योंकि कंट्रोल अभी यहाँ पे आया, इसको पता ही नहीं कि ऐड है क्या। तो उसको हम बताते हैं एक प्रोटोटाइप, प्रोटोटाइप हम बोल सकते हैं एक जैसे छोटा सा मॉडल।
हाँ यूज़ कर सकते हैं कि आगे उसको बता देते हैं कि वॉइड एक ऐसा मेथड फंक्शन आएगा जिसका नाम ऐड है और उसका जो रिटर्न टाइप है कुछ भी नहीं है और जो आर्गूमेंट है वो कुछ भी नहीं ले रहा है। तो इसको रहेगा अच्छा कि आगे चल के मुझे एक ऐसा फंक्शन मिलेगा जो कि आगे डिफाइन होगा, उसका डेफिनेशन क्या है, वो क्या कर रहा है, तो यहाँ आने के बाद वो एरर नहीं देगा, यानी कि ये प्रोग्राम का डेफिनेशन मिल जाएगा। तो फिर अगर आप सोचे अच्छा तो क्यों ना हम इस फंक्शन डेफिनेशन को पहले ही लिख दें, एकदम सही। तो अगर आप ये मेन फंक्शन को आप नीचे लिख दो और उसके ऊपर वॉइड ऐड, ये जो मेथड जो फंक्शन है इसका डेफिनेशन इस मेन के ऊपर लिख देते हो, तो ये जो है फंक्शन डिक्लेरेशन की ज़रूरत हमें नहीं पड़ेगी। तो हम बिना डिक्लेरेशन के भी यूज़ कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि जाहिर है कंट्रोल जब आया इससे हो के गया तो ऑलरेडी कंपाइलर को पता चल गया अच्छा कि इसके एक ऐसा मेथड है जो कि इसमें डिफाइन है और उसके ये वर्क है, तो उसके बाद ये कॉल इजीली कर सकता है। तो उस केस में हमें ज़रूरत नहीं पड़ती है कॉल करने की। तो ये हो गया हमारा फंक्शन, एक बेसिक सामने किया जो कि दो नंबर को ऐड कर रहा था।